नीतीश का बात ना मानना नरेंद्र मोदी को क्या भारी पड़ने वाला है? क्या नरेंद्र मोदी के खिलाफ वो कोई बड़ा साजिश रचने की कोशिश कर रहे हैं नीतीश कुमार? न जाने खबरें सुर्खियों में कब से लगातार बनी हुई है। ऐसे में अनेकों प्रकार की जानकारियां अक्सर देखने को मिली है। आज की ये खबर भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। ऐसे में इस खबर को अंत तक तो जरूर देखिएगा। इस वीडियो पर लाइक टारगेट रखते हैं यहाँ पांच हजार लाइक का, और उम्मीद है कि आप सभी जरूर पूरा कर देंगे। दोस्तों बता दें कि एक बार फिर नीतीश कुमार का बड़ा प्रयास देखने को मिला है। नीतीश कुमार की लगातार कोशिशों के बीच में अनेकों जानकारी सामने आई है। नीतीश कुमार ने बिना कुछ बोले हुए ये बात स्पष्ट कर दिया था कि हिस्सेदारी, भागीदारी सब कुछ मिलनी चाहिए, पर नीतीश कुमार की ये भागीदारी लगातार चर्चा में बनी रही। कई बार तो नीतीश कुमार को लगातार नुकसान का भी सामना करना पड़ा है, पर अब नुकसान का सामना और भरपाई करने के एक सही समय के साथ शुरुआत हो चुकी है। माना जा रहा है कि नीतीश कुमार बहुत जल्द सत्ता परिवर्तित कर देंगे। अगर बिहार में सत्ता परिवर्तन की बात आ रही है तो इसके पीछे बहुत बड़ा डार्क वजह भी है। सबसे बड़ा डार्क वजह चिराग पासवान और तेजस्वी यादव जैसे तमाम नेताओं की भी है। इन नेताओं ने अपने दम पर बिहार में सरकार बनाने की कवायद की, पर नीतीश कुमार को यह पता है कि आने वाले भविष्य में उनकी सरकार खतरे में पड़ सकती है, क्योंकि चिराग पासवान के साथ बीजेपी तालमेल अगर कर रही है तो कोई बड़ा खेल करेगी और बीजेपी इसी तालमेल को लगातार बनाए रखना चाहती है और एक बहुत बड़ा कोशिश जो है वो की जा रही है। पर तेजस्वी यादव से लेकर के तमाम लोगों ने जी हां नीतीश कुमार को शायद मना लिया है। खबर तो ऐसी ही आ रही है कि नीतीश कुमार मान गए हैं और उम्मीद है कि नीतीश कुमार बहुत जल्द कोई बड़ा फैसला लेते हुए भी नजर आ सकते हैं। नीतीश कुमार और नायडू के बड़े फैसले से ना सिर्फ बिहार की तस्वीरें बदल जाएगी, बल्कि भारत की ये अनोखी ऐसी दास्तां होगी जहां तस्वीरें रातों रात परिवर्तित हो जा रही है। रातों रात ये परिवर्तन की रूप लेने वाली तस्वीर भी अपने आप में खास बड़ा इतिहास बनाती चली जा रही है। खैर, लोकसभा के चुनाव बीत जाने के बाद में यह कयास तो था ही कि कोई बड़ा खेल समय समय के साथ किया जाएगा, पर नीतीश कुमार इतना बड़ा खेल प्लान कर सकते हैं ये किसी ने नहीं सोचा था। हालांकि अभी तो फिलहाल और भी कई समय है और समय के साथ चीज़ें सिद्ध हो पाएगी और कि कितनी ज़्यादा चीज़ों पर बेहतर उम्मीद आ सकती है। पर आज की ये उम्मीद, आज की ये ताकत, आज की ये प्रयास सफल तौर पर अपनी सफलता को बताने के लिए काफ़ी है। सफल तौर पर अपने कामयाबी को बताने के लिए काफ़ी है कि किस तरीके से आज कामयाबी बनती चली जा रही है। राहुल गांधी से लेकर के देश के नेताओं ने अपनी मजबूत क्रांति की उम्मीद जो है वो जता रखी है, मजबूत अपनी क्रांति की जो भविष्य है वो दिखा रखी है। पर आगे की ये भविष्य क्या तय लिखेगी और कोई नया पहचान, ये अपने आप में बड़ा खास बात बनता चला जा रहा है। फिलहाल मिली इस जानकारी से आप क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट में जरूर लिखिएगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।